मैं प्रभु का धन्यवाद देता हूँ इस संध्या समय के लिए। आप अजीज़ों के साथ प्रभु के चरणों में आने का प्रभु ने एक अच्छा मौका दिया है। इस सप्ताह भर प्रभु ने अभी तक हमें संभाला। आइए हम अपने सिरों को झुकाएं, आंखों को बंद करें और आज की सभा प्रार्थना के साथ हम शुरू करें। आइए हम प्रार्थना करें। हालेलुया। धन्यवाद हो प्रभु, स्तुति हो प्रभु, स्तुति हो। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं इस अच्छे समय के लिए प्रभु। नौजवान भाई बहनों के साथ आपके चरणों में आने का आपने यह सुनहरा अवसर प्रदान कर कर दिया प्रभु। पिछले दिनों में दाऊद के जीवन की एक एक बातों को सीखने के लिए आप हमें मदद कर रहे हैं प्रभु। आज के वचन अध्ययन में भी प्रभु हम एक एक से बात करें आपके वचन को सीखने के लिए, उसकी गहराइयों को समझने के लिए प्रभु हमारी समझ को खोलें। आपकी आशीष मांगते हैं यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। आइए आज के वचन अध्ययन के लिए यिर्मयाह की भविष्यवाणी, उसका दूसरा अध्याय और उसका उन्नीसवां वचन हम लोग पढ़ेंगे। यिर्मयाह दो का उन्नीस। तेरी बुराई ही तेरी ताड़ना करेगी और तेरा भटक जाना तुझे उल्हाना देगा। जान ले और देख के अपने परमेश्वर यहोवा को त्यागना ये बुरी और कड़वी बात है। तुझे मेरा भय ही नहीं रहा। प्रभु सेनाओं का यहोवा की यही वाणी है। मैं दोबारा पढ़ूंगा इस वचन को। तेरी बुराई ही तेरी ताड़ना करेगी और तेरा भटक जाना तुझे उल्हाना देगा। जान ले और देख के अपने परमेश्वर यहोवा को त्यागना यह बुरी और कड़वी बात है। तुझे मेरा भय ही नहीं रहा। प्रभु सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है। सो, अब हम दाऊद के जीवन में एक एक घटना को हम देख रहे थे, कैसे दाऊद प्रभु के सामने रोया और उसको माफी मिल तो गई, लेकिन हमने वो गंभीर पहलू को ध्यान दिया था कि वो जो गलती, जो पाप उसने किया है, उसका परिणाम तो अब दाऊद को भुगतना ही भुगतना है। और उसका आरंभ हम देखते हैं कैसे बतशेबा का वो पहला संतान, पहला बच्चा जो दाऊद और बतशेबा के पाप के कारण उत्पन्न हुआ था, सातवें दिन उसका मौत हो गया। तो अब हम जरा दाऊद को देखें। दाऊद के मन में अब ये बात बैठ गई कि जैसे परमेश्वर ने बोला है वैसे अब सजा एक एक कर कर आएगा। तो उसके लिए हम पढ़ लीजिए दूसरा, दूसरा Samuel, उसका हम बारह का चौदह हम पढ़ रहे हैं। दूसरा Samuel उसका बारहवां अध्याय उसका चौदहवां वचन हम पढ़ते हैं। यहाँ लिखा, तो भी तूने जो इस काम के द्वारा यहोवा के शत्रुओं को तिरस्कार करने का बड़ा अवसर दिया है, इस कारण तेरा जो बेटा उत्पन्न हुआ है वो अवश्य ही मरेगा। और उसके ऊपर हम देखते हैं ग्यारह में, यहोवा यूँ कहता है, सुन, मैं तेरे घर में से विपत्ति उठाकर तुझ पर डालूँगा और तेरी पत्नियों को तेरे सामने लेकर दूसरे को दूँगा और वह दिन दोपहरी में तेरी पत्नियों से कुकर्म करेगा। सो इधर बच्चा तो मर गया। अब अगला प्रभु कहता है, सुन, मैं तेरे घर में से विपत्ति उठाकर तुझ पर डालूँगा। सो अब दाऊद उसका, उसके मन में जो बातें बीत रही हैं, मेरे घर से अब विपत्ति उठेगी। यानी इधर कई बातें हैं जिसको आपने और मैंने अच्छी तरह समझना है, उसकी गंभीरता समझना। दाऊद के जीवन में एक एक बात होने के पहले ही परमेश्वर ने उसको बता दिया है कि ये ये होने जा रहा है। इसलिए दाऊद के मन में वो आशंका है, चिंता है, दुखी भी है। इसके ही कामों का अब परिणाम इसे भुगतना है। ऐसे है तो आप और मैं कितने सौभाग्यशाली है प्यारे नौजवान भाई और बहन। परमेश्वर चाहिए तो पहले से ही हमारे जीवन में क्या-क्या होने जा रहा है अगर बता दे, हम तो बेचैन हो जाएँ, हमारी शांति भंग हो जाएगी। परमेश्वर ये शुरू से ही नहीं बता रहा है, क्योंकि परमेश्वर अनुग्रहकारी होने के कारण हमें परेशान रखना नहीं चाहता है। दाऊद का जरा देखें, अब उसके मन में जो <clears throat> चिंता है, उसके घर से ही विपत्ति आएगी। अब जब घर से बात जब आया है, पहले तो अपना बच्चा तो मर गया। अब देखिए परमेश्वर का काम अच्छी तरह हमने ध्यान रखना। परमेश्वर अब दाऊद के जीवन में इन विपत्तियों को अनु होने दे रहा है ताकि इसके द्वारा अब दाऊद का आत्मिक उन्नति होना है। दर्द के अनुभव हैं, ये दर्द के अनुभवों को परमेश्वर इस्तेमाल करेगा किस बात के लिए? ताकि दाऊद अब जो बात हो गई उससे वो पछताया तो भी अब इन बातों के द्वारा उसने और पवित्र बनना है और ध्यान से चलना है। यानी परमेश्वर अपने बर्तन को इन विपत्तियों के द्वारा और तैयार करेगा और खूबसूरत बनाएगा। सो इन बातों को हमने ध्यान रखना। इसलिए नौजवान भाई लोग, आप लोग, बहन लोग ध्यान रखें, कई बार हम अपने चाल चलन को ध्यान ना देने के कारण कई बातों को हमें सामना करना पड़ रहा है।
और कितना भी प्रार्थना करे तो वो बातें टलती क्यों नहीं हैं? क्योंकि जैसे पिछले सप्ताह आपको बताया गया, सिखाया गया, परमेश्वर नैतिक तौर पर राज्य करता है। तो इधर एक बात ध्यान रखना, एक विश्वासी के जीवन में आपके मन में एक सवाल आ सकता है, सो ऐसे है तो विश्वासी के जीवन में जो भी कष्ट आ रहा है, जो भी समस्या आ रहा है, क्या उसके किसी पाप के कारण है? ये एक सवाल हमारे मन में उठेगा, तो आपने ध्यान देना। कई बार ये हमने सिखाया है कि हमारे जीवन में आने वाले कष्टों के कई कारण हैं। हमारी खुद की मूर्खता, नंबर दो, हम संसार की अभिलाषाओं के पीछे भागते हैं उसके कारण। नंबर तीन, जैसे मेरे आत्मिक स्वभाव में फर्क आना चाहिए ना आने के कारण जो कष्ट आते हैं, जो थप्पड़ पड़ते हैं, जो मार पड़ती है, जो कोड़े पड़ते हैं। नंबर चार, परमेश्वर हमारे विश्वास को परखता है। नंबर पांच, हमारे जीवन में प्रभु भोज में जैसे जांच कर भाग लेना नहीं लेंगे तो अपने ऊपर दंड लाते हैं। नंबर छः, दूसरों को तसल्ली देने के लिए हमारे जीवन में कष्ट आते हैं। नंबर सात, दूसरों को विश्वास में लाने के लिए हमें जो कीमत देनी पड़ती है। तो आपके जीवन में आने वाले कष्ट के पीछे का कारण क्या है? आपने प्रार्थना कर कर प्रभु के चरणों में प्रभु की इच्छा को जानना है, नहीं है तो आप परेशान होंगे, आत्मिक उन्नति नहीं कर पाएंगे, आपका आत्मिक जीवन बर्बाद हो जाएगा। इसलिए मैं विनती करूंगा, आपके जीवन में कुछ भी हो उसके पीछे प्रभु की इच्छा को पहचानना अति आवश्यक है। सो इधर हम दाऊद के जीवन के वो घटना को देख रहे हैं। परमेश्वर चाहिए तो, परमेश्वर चाहिए तो दाऊद को जान से मार सकता था, लेकिन रोया, प्रभु के सामने गिड़गिड़ाया, अपने पाप को पहचाना और हमने वो सब बातें देख ली। परमेश्वर ने दाऊद को माफ कर दिया, लेकिन अब उसके घर से ही वेदना उठेगी। सो वो वेदना भी कैसे आपको याद होगा, अय्यूब के बच्चों को परमेश्वर ने एक ही साथ मारा था। एक अचानक एक तूफान आया, बिजली गरजी और बच्चे सारे मर गए। परमेश्वर भी दाऊद के जीवन में ऐसे बच्चों को मार सकता है, लेकिन परमेश्वर ऐसे नहीं मार रहा है। यानी हमें, हमें भी अभी उदाहरण, हमें जब गुस्सा आता है कई बार हमारे हाथ में जो मिला वो लेकर हम बच्चे को मारते हैं। परमेश्वर ऐसा नहीं है।
परमेश्वर गुस्सा नहीं निकालता, हम गुस्सा निकाल लेते हैं। परमेश्वर ये शिक्षा के द्वारा सिखाता है। वो बात को दोबारा मैं आपसे कहूंगा, हमारे जीवन में ये शिक्षाओं के द्वारा परमेश्वर, ये वेदनाओं के अनुभवों के द्वारा परमेश्वर हमें सिखा रहा है, बना रहा है। सो ये वेदनाओं के पीछे भी परमेश्वर का ज्ञान, परमेश्वर का अनुग्रह, परमेश्वर की करुणा, परमेश्वर का प्यार सब दिखता है इस वेदना के पीछे ही। सो मेरे और आपके जीवन में जब ये वेदनाएं आती हैं, एक बात है हमसे गलती हो गई, पाप हो गया, वो एक अलग बात। अब ये जब चीज हम परिणाम भुगत रहे हैं, इसमें भी हमारी भलाई है। सो उसमें भी ध्यान रखें, परमेश्वर ध्यान से, प्रेम से, ज्ञान से ये परिस्थिति को ऐसे बनाता है ताकि हम बर्बाद ना हो, लेकिन हम सीख कर उन्नति कर सकें। सो इधर हम लोग ध्यान दे रहे हैं। अब दाऊद के मन में जो आशंका, तेरे घर से ही समस्या उठेगी। और अब दाऊद, अब ध्यान से दाऊद के जीवन को जरा हम देखें। दाऊद अपने बच्चों को, उसके बच्चे हैं, वो किस नजर से बच्चों को देखता होगा मालूम नहीं। अब इनमें से कौन होगा? उसी समय एक और बात ध्यान देना चाहता हूं, छोटा बच्चा वो मर तो गया, तो भी परमेश्वर ने सुलेमान दिया, यानी परमेश्वर के साथ दाऊद का संबंध अब ठीक हो चुका है। रब्बाब से भी अभी हमने उसका वो अध्याय में, बारह अध्याय में हमने देखा रब्बा नगर को भी दाऊद जीत लिया है। सो अब दाऊद का अब अगला एक स्वभाव हम देखते हैं, उसकी एक कमी हम देखते हैं। कौन सी कमी है? उसके जो बच्चे थे उनको ये बहुत प्यार करता था। अब कमी नहीं है, बच्चे को प्यार करना है, लेकिन ये उन बच्चों को इतना प्यार किया कि बच्चे बिगड़ भी गए। नौजवान भाई, आप बहन, आपने इस बात को ध्यान देना। माँ बाप हमें जरूर प्यार करते हैं। अब आप में से कईयों के पास फोन है, माँ बाप ने कष्ट उठाकर मेहनत कर कर आपको वो फोन दिया है। उनके पास, आप में से कईयों के माँ बाप को आप देख लीजिए, आपके पिताजी के पास, माता के पास शायद फोन नहीं है, लेकिन आपको उन्होंने लेकर दिया। वो प्यार आपको करते हैं और आप उनके बच्चे होने के कारण कई बार वो हद से ज्यादा आपको छूट भी देते हैं। और इससे होता क्या है, बहुत सारे नौजवान बच्चे अपने आप को बर्बाद कर बैठे।
अब माँ बाप तो रोते ही रहेंगे, लेकिन आपका ना जिंदगी आपने बर्बाद किया। इधर दाऊद अपने बच्चों को इतना ज्यादा प्यार किया, उसके हम घटनाएं अलग-अलग जब देखते हैं। पहला, जब वो बच्चा जो पहला वाला बेतशेबा के द्वारा हुआ, वो बीमार था और बहुत बीमार हो गया, तो दास लोग भी बच्चा मर गया है कर कर दाऊद को बताने से हिचकिचाए। कारण क्या है? दाऊद उस बच्चे को इतना प्यार करता था और उन्होंने उसके प्यार को देखा है, इसलिए वो सोचते थे अगर बताएंगे तो पता नहीं क्या परिणाम निकलेगा। नंबर एक। नंबर दो, हम दूसरा Samuel उसका तेरहवां अध्याय में, मैं वो पूरा अध्याय नहीं पढ़ रहा, आप खुद ही वो अध्याय को पढ़ सकते हैं। इधर हम देखते हैं कैसे दाऊद के बच्चे हैं, उसमें आ, ये अम्नोन, अम्नोन बीमार हो गया कर कर नाटक कर रहा, लेकिन दाऊद उसको देखने गया है। बीमार है सुनकर दाऊद गया है। अब अम्नोन ने नाटक किया, मैं अपनी बहन तामार से खाना खाऊंगा, तो दाऊद उसकी वो इच्छा को समझ के, माँ बाप है, दाऊद राजा है, बाप भी है, लेकिन वो अम्नोन की हरकतें जरूर जानता होगा, फिर भी उसने तामार को अम्नोन के पास बुलवा भेजा कि तू आकर अपने भाई को रोटी बनाकर खिला। तो क्या दाऊद को नहीं मालूम था? मालूम था। उसके आगे हम देखते हैं दूसरा Samuel तेरह का आखिरी में उनतालीस में, दाऊद के मन में अबशालोम के पास जाने को बड़ी लालसा रही, क्योंकि अम्नोन जो मर गया था, इस कारण उसने उसके विषय में शांति पाई। सो अब अबसलोम, उसने अम्नोन को जान से मारा, फिर भी दाऊद उसको जाकर मिलना चाहता था। अबसलोम को जब मारा उस समय भी दाऊद ने उनके साथ जिन्होंने मारा उसके साथ व्यवहार क्या किया। तो दाऊद की एक कमी थी, बच्चों को प्यार करता था, उनकी गलतियों को नजरअंदाज करता था, और इसके कारण ही अब हम देखते हैं उसी के घर में से दाऊद को विपत्तियां आने लगी हैं। अब इधर हम तेरह अध्याय का शुरू में देखते, तामार नामक एक सुंदरी जो दाऊद के पुत्र अबशालोम की बहन थी, उस पर दाऊद का पुत्र अम्नोन मोहित हुआ। सो अब वो घटना को हम देख रहे हैं कैसे अब दाऊद के जीवन में कष्ट आ रहा है, कैसे वो एक एक परिस्थिति, एक एक परिस्थिति बन रही है जिससे दाऊद को अब सीखना है। सो अब वो घटना को हम देख रहे हैं, अम्नोन सबसे बड़ा बेटा है। सबसे बड़ा बेटा बोलने वक्त दाऊद के बाद अगला राजगद्दी में बैठने के लिए ये अम्नोन है अगला व्यक्ति। सो दाऊद इसे बड़ी प्यार से, बड़ी आशा से इसे देखता था। अब जब वो बीमार का नाटक कर रहा, ध्यान रखें अम्नोन, हम उसके बारे में देखते हैं कि कैसे वो तामार के पीछे, वो उसके पीछे मगन हो गया। उसकी इच्छा तामार के विषय में कुछ और है। ध्यान रखें, भाई बहन है। ये जो घटना अभी जो हम दूसरे, अ, दूसरा Samuel 13 में पढ़ रहे हैं, परिवार के अंदर भाई बहन के साथ कुकर्म कर रहा है, भाई भाई को मार रहा है। दो घटना एक परिवार के अंदर, ऐसा क्यों? कितना वेदना का घटना है। नौजवान भाई और बहन, ध्यान से इस घटना को जरा समझें। दाऊद की गलती या दाऊद का पाप अब उसके परिवार में कितना वेदना उत्पन्न कर रहा है। इसमें से मैंने और आपने कितनी बातों को सीखना है, कितने ध्यान से मैंने और आपने चलना है। अब इधर अब अम्नोन नाटक कर रहा है, उसको मदद करने के लिए दाऊद का भतीजा, उसका नाम है योनादाब। योनादाब ने आकर अम्नोन को आइडिया दे दी कि तू कैसे अपनी इच्छा को पूरा कर सकता है। देखिए, दोस्त आकर जो सलाह देते हैं, नौजवान भाई और बहन, हमारे बहुत से दोस्त हैं, बहुत सी सलाहें देते हैं, पाप में मदद करते हैं। वो खुद पाप नहीं करेंगे, लेकिन आपको उसके लिए सलाह देंगे। आज कितने नौजवान ऐसे दूसरों की बातें सुनकर बर्बाद होकर पड़े हैं। इधर हम अम्नोन का हम देखते हैं, आगे आप पढ़ लीजिएगा, वो सारा घटना उधर है। आखिरी में तामार के साथ वो दुष्कर्म करता है। दुष्कर्म करने के बाद तामार अब अपने भाई अबसलोम के घर जाती है। जब अबसलोम के घर जा रही है, अबसलोम तामार का सगा भाई है। अब ये सगा भाई के पास जब गई, अपना ये सारा विस्तार घटना उसको बताया, तो दूसरा Samuel 13 का 20 में हम पढ़ते हैं, उसके भाई अबसलोम ने उससे पूछा, क्या तेरा भाई अम्नोन तेरे साथ रहा है? वो शब्द को जरा देखें, क्या तेरा भाई अम्नोन तेरे साथ रहा है? उसका मतलब अम्नोन की आदत घर के सब लोगों को मालूम है, सबको मालूम है, दाऊद को भी मालूम है। लेकिन अब दाऊद, उसके बाद हम आ, उसके नीचे हम लोग पढ़ते हैं कि और और बहुत बातें हैं, मैं उसमें धीरे धीरे आगे जाऊंगा। सो अब तामार जब अपने घर में, भाई के घर में आ गई, दाऊद को ये बात मालूम चला। और जब दाऊद को ये बात जब मालूम चला, तब हम आ, उसका आ, उसका मैं बीस से पढ़ रहा हूं। उसके भाई अबशलोम ने उससे पूछा, क्या तेरा भाई अम्नोन तेरे साथ रहा है? परंतु अब मैं तेरी बहन, अब अब हे मेरी बहन चुप रहे, वो तो तेरा भाई है, इस बात की चिंता ना कर। तब तामार अपने भाई अबशालोम के घर में मन मारे बैठी रही। और जब ये सब बातें दाऊद राजा के कान में पड़ी तो वह बहुत झुंझला उठा, परंतु अबशालोम ने अम्नोन से भला बुरा कुछ ना कहा, क्योंकि अम्नोन ने उसकी बहन तामार को भ्रष्ट किया था, इस कारण अबशालोम उससे घृणा करता था। सो इधर हम देखते कैसे दाऊद के घर के अंदर अम्नोन और तामार का यह घटना हो रहा है। परमेश्वर ने पहले से ही दाऊद को चेतावनी दी। इस इस परिस्थिति को जरा देखें। अब दाऊद झुंझुला उठा है, दाऊद को क्रोध आ गया, लेकिन कुछ कर नहीं सकता है। क्यों? खुद ने भी क्या किया था, खुद वो पाप करने के कारण अब कुछ बोल नहीं सकता। गुस्सा जरूर आया। तो इधर हम अगली बात को समझना है, मैं और आप परमेश्वर की आज्ञा को अगर तुच्छ समझें, उसका गंभीरता नौजवान भाई और बहन अपने अच्छी तरह समझना है। परमेश्वर ने दाऊद से साफ साफ कहा, तूने जो, मैं उसका इसमें पढ़ रहा हूं, नाथान ने दाऊद से कहा, हाँ, यहोवा ने तेरे पाप को दूर किया, तू ना मरेगा, तो भी तूने जो इस काम के द्वारा यहोवा के शत्रुओं को तिरस्कार करने का बड़ा अवसर दिया है। यहोवा के यहोवा के शत्रुओं को तिरस्कार करने का बड़ा अवसर दिया। दाऊद व्यभिचार किया।
अब उसका परिणाम हम उसके घर में देखते हैं। खुद का बेटा अम्नोन, जो अगला राजा बनना है, घर के ही अपनी बहन के साथ, जो उसके साथ दुष्कर्म कर रहा है। अब आप क्या करेंगे? कुछ बोल नहीं सकते। अब इस बात को मरते दम तक दाऊद ने अनुभव करना है। ये वेदना को उसने सहना है। क्यों? तूने परमेश्वर की व्यवस्था को तुच्छ जाना। इसलिए नौजवान भाई और बहन, मैंने और आपने कितने ध्यान से हमने चलना है, कितने ध्यान से चलना है। शैतान हमें फंसाने के लिए कितने मौके ढूंढते वक्त अगर मैं और आप आत्मा में जागते ना रहेंगे तो, आत्मा में जागते ना रहेंगे तो हम किसी को दोष नहीं दे पाएंगे, ना ही शैतान को, ना ही किसी को दोष दे पाएंगे। हमारे सामने परमेश्वर ने दाऊद के जीवन के एक एक पन्ना खोल कर रखा है और हम एक एक पन्ने को ध्यान से हम पढ़ रहे हैं। मैंने किए हुए काम मेरी पीढ़ी, जरा देखें दाऊद के जीवन में जो बात हो रही है। आगे हम लोग जब देखते हैं कि कैसे उसके घर में यह बर्बादी शुरू हो रहा है। अब दाऊद जब लड़ाई से आ, उसका बारह का दूसरा Samuel बारह का इकतीस हम पढ़ रहे हैं। उसने उसके रहने वालों को निकालकर आरों से दो दो टुकड़े कराए और लोहे के हैंग उन पर फिरवाए और लोहे की कुलाड़ियों से उन्हें कटवाया और ईंट के पजावे में से चलवाया और अमोनियों के सब नगरों से भी उसने ऐसा ही किया। उसके इस बाद तब दाऊद समस्त लोगों समेत यरूशलेम को लौट गया। इधर परमेश्वर का आत्मा जो लिख रहा है, दाऊद वापस यरूशलेम को लौट गया। इधर एक और बात है, दूसरा अध्याय बारहवां का शुरू में हम जब देखते हैं तब दाऊद उसका ग्यारह में हम लोग जब देख रहे हैं कि कैसे युद्ध का समय जब था तब दाऊद यरूशलेम में ही रहा, लेकिन बारह के आखिरी में जब देखते हैं दाऊद यरूशलेम में वापस आ रहा। दाऊद में एक फर्क आ गया। लड़ाई में गया, सबक सीख लिया, लड़ाई में गया, लेकिन वापस उसी जगह में आ रहा है जिधर वो पाप किया था।
अब उधर उसके लिए इंतजार क्या हो रहा है, परमेश्वर ने उसे बोल रखा है। अब तेरहवां अध्याय में वो घटना को हम देख रहे हैं। सो मैं विनती करूंगा, हम एक एक नौजवान भाई और बहन अपने जीवन को हल्का ना लें। अपने जीवन में लेने वाले फैसले हल्के नहीं हैं। लोगों के प्रभाव में आकर जल्दीबाजी में फैसला लेकर जीवन बर्बाद करने से कल किसी को आप दोष नहीं दे सकते हैं। मैंने और आपने कितने ध्यान से चलना है। सो इधर तामार के बारे में तेरह का शुरू में, तामार नामक एक सुंदरी जो दाऊद के पुत्र अबशालोम की बहन थी, उस पर दाऊद का पुत्र अम्नोन मोहित हुआ। तामार देखने के लिए खूबसूरत थी, अबसलोम भी देखने में बहुत खूबसूरत है। दोनों भाई बहन, ये दाऊद की पत्नी, आ, उसका नाम माका है, माका के द्वारा पैदा हुए दो बच्चे हैं, अबसलोम और तामार। अब इधर एक और बात इस विषय से हटकर, हम में से कई लोग अपने आप को सोचते हैं मैं खूबसूरत नहीं हूं, भाई हो चाहे बहन हो, उसी कारण दुखी भी हैं और अपनी खूबसूरती बढ़ाने के लिए प्रयास करते हैं। एक तरफ में कई लोग खूबसूरत अपने आप को उनको लगता है हम खूबसूरत नहीं है इसलिए दुखी हैं। दूसरी तरफ जो खूबसूरत हैं वो कितने प्रकारों के मुसीबतों में फंसते हैं, वो भी जरा ध्यान दें। जो जो खूबसूरत हैं वो कितनी मुसीबतों में फंसते हैं, अपने आप को खूबसूरत समझते हैं। कैसे कैसे, आज आप मुझे बोलने की जरूरत नहीं, आपको मालूम है नौजवान भाई और बहन, कितनी मुसीबतों में जो अपने आप को खूबसूरत समझते हैं फंसे हैं, वेदनाओं में से जा रहे हैं। दूसरी तरफ कुछ हैं जो अपने आप को खूबसूरत बनने का कोशिश कर रहे हैं। इधर देखिए तामार। इसलिए मैंने और आपने कितने ध्यान से, परमेश्वर ने हम सबको खूबसूरत ही बनाया है, लेकिन मैंने ध्यान से चलना है। समाज बदल रहा है, समाज बिगड़ रहा है। आपको मालूम है आज के दिन समाज की परिस्थिति क्या है, जिम्मेवारी कौन लेगा। मजाक करने के लिए बहुत से लोग, लेकिन मैंने परमेश्वर के भय में चलना है। सो इधर तामार का विषय हम लोग जब देखे हैं, इधर आगे हम लोग पढ़िए नीति वचन 19 का 21, नीति वचन 19 उसका 21वां विषय वचन।
मनुष्य के मन में बहुत सी कल्पनाएं होती हैं, परंतु जो युक्ति यहोवा करता है वही स्थिर रहती है। दोबारा, मनुष्य के मन में बहुत सी कल्पनाएं होती हैं, परंतु जो युक्ति यहोवा करता है वही स्थिर रहती है। सो इधर हम देखते हैं कि परमेश्वर किस प्रकार इस घटना के द्वारा अपने दास दाऊद को और तैयार कर रहा है। अब इधर दाऊद को बच्चे के ऊपर गुस्सा तो आ गया। अगली बात अच्छी तरह समझना, हमने पढ़ा उसके तो, आ, उसमें कि जब ये बात दाऊद के कानों में पहुंची तो वह बहुत झुंझुला उठा। लेकिन गंभीर बात क्या है, दाऊद राजा सिर्फ नहीं, दाऊद न्याय भी है। उस समय राजा न्याय का काम भी करता है। सो सिर्फ गुस्सा करना काफी है क्या? आपको व्यवस्था के अनुसार लेवी व्यवस्था 20 उसका 17 हम पढ़ते हैं। लेवी व्यवस्था 20 उसका 17, लेवी 20 का 17। आप लोग भी बाइबल खोल लीजिए और मेरा विश्वास है आप भी पढ़ रहे हैं। 20 का 17 में यहां पर लिखा हुआ है, यदि कोई अपनी बहन का, चाहे उसकी सगी बहन को चाहे सौतेली, उसको नग्न तन देखे तो उसकी बहन भी उसका नग्न तन देखे तो वह निंदित बात है। वह दोनों अपने जाति भाइयों की आंखों के सामने नष्ट किए जाएं, क्योंकि जो अपनी बहन का तन उघाड़ने वाला ठहरेगा उसे अपने अधर्म का भार स्वयं उठाना पड़ेगा। यह व्यवस्था में दिया है। तो दाऊद को व्यवस्था के अनुसार अम्नोन को जान से मारना है, लेकिन दाऊद सिर्फ गुस्सा में आ गया, कुछ किया नहीं। बाप होने के कारण, वो प्यार होने के कारण उस गलती को जैसे देखना था नहीं देखा। ध्यान से देखिए, इसके पीछे का कारण खुद भी तो किया था, अब कैसे सजा दे। अब इसके कारण बाद में अम्नोन को तो अम्नोन तो मारा गया, लेकिन आप देख लें कितना भारी पड़ गया दाऊद के लिए। सो ऐसे में अगर कोई माँ-बाप ये वचन को सुन रहे हैं, माँ-बाप का ध्यान, माँ-बाप ने समझना है कितना गंभीर जिम्मेवारी है।
गलती को गलती ही समझ, पाप को पाप समझें, पाप को गलती मत बोलें। आपके बच्चे अगर गलत करते हैं उसको हल्का मत लें, नहीं तो कल आपके लिए ही दर्द का कारण होगा। फिर आप हमसे बोलेंगे प्रार्थना करने, प्रार्थना उसका हल नहीं है। आपने उस बात को जिधर लकीर खींचना था ना खींचने के कारण आज परिस्थिति बिगड़ चुकी है। नौजवान भाई और बहन, जब आपके माँ-बाप आपसे शक्ति के साथ पेश आते हैं, ध्यान रखें, वो आपसे नफरत करने के कारण नहीं, वो आपकी भलाई चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि आप बर्बाद हों। आजकल बहुत से नौजवानों को लगता है माँ-बाप मुझे प्यार नहीं करते, मेरा दोस्त यार ही मुझे ज्यादा प्यार करता है। प्यारे अजीजों, ये आपके साथ का बड़ा धोखा है। जितना माँ-बाप आपको प्यार करेंगे, दुनिया में कोई और आपको कभी प्यार नहीं करेगा। जिंदगी उजड़ जाए, बर्बाद हो जाए तो भी घर आप आ सकते हैं। आपका दोस्त आपके लिए दरवाजा खोल कर नहीं देगा, आपके माँ और आपके बाप आपके लिए दरवाजा खोल कर देंगे। इसलिए जब माँ बाप आपके सामने लकीर खींचते हैं, ध्यान रखें, आपकी भलाई के लिए उन्होंने ये लकीर खींचा है। कृपया कर कर वो लकीरों को पार मत करें, आपके लिए दुख का कारण होगा। दूसरी बात माँ बाप से विनती है, जब आपके बच्चे लकीर खींचते हैं, लकीर को पार करते हैं, तब आपने अपनी ममता के कारण उसको हल्का नहीं लेना, नहीं है तो आपके लिए ही बहुत दर्द का कारण बन जाएगा। आज बहुत से परिवार उजड़ने का कारण ही यही है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब दाऊद ने जो करना था वो नहीं किया। आगे हम देख रहे हैं कैसे परमेश्वर उनके घर में जो विपत्ति ला रहा है। अब अगली बात एक और, ये तामार और अबसलोम। अबसलोम को देखें, अबसलोम नाम का अर्थ है शांति, लेकिन वो कैसे शांति है? असली शांति नहीं, धोखे की शांति है। इधर हमने तेरह में देखा ना, जब वो आ, तामार अपने भाई के पास आई, अबसलोम के पास आई, तब अबसलोम ने उसे देखा, आ, परंतु अब हे मेरी बहन, बीस में चुप रह, वह तो तेरा भाई है, इस बात की चिंता ना कर। अब तामार और अबसलोम की उनका खूबी हम देखें तो दोनों बहुत खूबसूरत हैं। अबसलोम और तामार इतने खूबसूरत है कि अबसलोमोन के बारे में कहा जाता है, बाद में आप पढ़ सकते हैं कि पूरा इसराइल में उसकी तरह खूबसूरत और कोई नहीं था। ऐसा व्यक्ति था अबसलोम। लेकिन ध्यान रखें, ये दोनों किसके बच्चे हैं? दाऊद के ही हैं, लेकिन दाऊद और माका के। इनके मां का नाम है माका। माका किसकी बेटी थी? वो अन्य जाति है। तलमाई गेशूर का राजा, दूसरा Samuel तीन का तीन, दूसरा Samuel तीसरा अध्याय उसका तीन में लिखा है। और उसकी दू, और उसका दूसरा किलाब था जिसकी मां करमेली नाबाल की स्त्री अबिगेल थी। तीसरी अबसलोम जो गेशूर के राजा तिलमे की बेटी माका से उत्पन्न हुआ था। सो गेशूर का राजा तिलमई की बेटी माका है अबसलोम और तामार की मां, यानी इन दोनों के खून में अन्य जाति का वो खून है। परमेश्वर ने साफ साफ व्यवस्था विवरण सात का तीन, व्यवस्था विवरण सातवां बाब उसका तीसरा आयत, और ना उनसे ब्याह शादी करना, ना तो अपनी बेटी उनके बेटे को ब्याह देना और ना उनकी बेटी को अपने बेटे के लिए ब्याह लेना। साफ साफ परमेश्वर ने कहा है अन्य जातियों से ब्याह नहीं करना। सो आप देखो, दाऊद एक तरफ प्रभु के साथ चलता है तो भी कैसे परमेश्वर की व्यवस्था को जैसे महत्व देना, कई बातों में उसने महत्व नहीं दिया है। उसके घर में एक पत्नी को वो लाया जो अन्य जाति है। ठीक है, यरूशलेम राजधानी बन गई, संदूक लेकर आया, ये सारी बातें, लेकिन उसी समय में दाऊद के जीवन में कई बातें हैं जिधर उसने परमेश्वर के व्यवस्था को उतना महत्व नहीं दिया है। इसके कारण अब अबशालोम और तामार देखने के लिए खूबसूरत हैं, लेकिन अन्य जातीय खून उनमें है, और जिसके कारण अबसलोम बाहर से तो बड़ा चुप है, अपनी बहन तामार को कुछ नहीं बोल रहा, बोला कोई दिक्कत नहीं। और उधर हम दूसरा Samuel 13 में हम पढ़ते हैं कि तामार, तब तामार अपने भाई अबशालोम के घर में मन मारी बैठी रही।
क्योंकि भाई ने भी कुछ नहीं किया। लेकिन अबसलोम, उसके बारे में हम 25 में पढ़ते, परंतु अबसलोम तो अम्नोन से भला बुरा कुछ ना कहा, क्योंकि अम्नोन ने उसकी बहन तामार को भ्रष्ट किया था, इस कारण अबसलोम उससे घृणा करता था। बाद में आप उसके 23 से आगे जब पढ़ेंगे, किस तरह चालाकी के साथ अबसलोम ने अम्नोन को बुलवाया, कैसे उसका घात करवाया, जो अगला राजा होना था उसको घात उसका ही भाई कर रहा है। तो अब हम इधर जब समाप्त करने जा रहे हैं, मैं आपसे विनती करूंगा। सबसे पहले हमने दाऊद के घर में देखा, वो बच्चा सातवें दिन मर गया। दूसरा घटना, दूसरा Samuel 13 आज हमने पढ़ा, कैसे तामार, अम्नोन और उसके बाद इसमें मदद करने के लिए जो था वो कौन था? योनादाब। तामार, अम्नोन, योनादाब, अबसलोम, दाऊद। एक परिवार के अंदर जो माहौल बन गया। दाऊद तेरे से साफ साफ कहा है, तलवार तेरे घर से हटेगा नहीं। सो इधर अब हम जब समाप्त करने जा रहे हैं नौजवान भाई और बहन, मैंने और आपने परमेश्वर के वचन को प्राथमिकता देनी है। अगर प्रभु के वचन को हम महत्व ना दें, हम कितने प्रकार की मुसीबतों में पड़ सकते हैं। मैं जैसे पहले पढ़ा वही आयत यिर्मयाह दो का उन्नीस हम लोग दोबारा पढ़ेंगे ताकि उससे आप उस वचन को अच्छी तरह समझ सकते हैं। यिर्मयाह दो का उन्नीस, यिर्मयाह दूसरा अध्याय उसका उन्नीसवां वचन मैं आपके सामने एक बार और पढ़ रहा हूं। इधर लिखा है, तेरी बुराई ही तेरी ताड़ना करेगी, आगे, और तेरा भटक जाना तुझे उल्लाहना देगा। जान ले और देख के अपने परमेश्वर यहोवा को त्यागना, ये बुरी और कड़वी बात है। तुझे मेरा भय ही नहीं रहा, प्रभु सेनाओं के यहोवा की यही वाणी है। तेरी बुराई ही तेरी ताड़ना करेगी। प्यारे अजीजों, हम जब वचन सीख रहे हैं, पर में कितनी बातें हमने आज के इस अध्ययन में सीखा है, कितनी बातें, कितने सबक हैं। मैं जल्दी से दौड़ाकर ऊपर से निकल गया। मैं विनती करूंगा आप समय लें। दूसरा Samuel तेरह अध्याय समय लेकर पढ़ें। एक घर के अंदर होने वाला कोलाहल। परमेश्वर जान से नहीं मारा, कोई विपत्ति ऊपर से नहीं डाल रहा। दाऊद ये वेदना को सहना है। बच्चों के द्वारा आने वाला वेदना कितना भयानक वेदना है। बाहर कोई भी कुछ भी कर ले इतना दर्द नहीं होता, लेकिन जब खुद के बच्चे जिनको इतना प्यार से पढ़ाया बढ़ाया, उनके द्वारा माँ बाप को जब दर्द होता है, कितना भयानक दर्द है। अब मेरी आवाज को सुनने वाले आप नौजवान, आप अपने आप को देखें, कहीं आपका जीवन आपके माँ बाप के लिए दर्द तो नहीं बन रहा है। ध्यान रखें, वो माँ बाप ने अपना सुख त्याग कर आपके पीछे जो कष्ट उठाया, आपको इतना पढ़ाया बढ़ाया, और आज वही माँ वही बाप आपकी नजरों में वो कैसे हैं। बहुत से लोग उनको तुच्छ समझते हैं। मैंने शिक्षा पहले भी पढ़ाया है कि हमने अपने माँ बाप का आदर करना है, पैर छूना है। तब ये बात जब कही तो बहुत से लोगों को आपत्ति हो गई कि हमें पैर छूना बाइबल में किधर लिखा है। प्यारे अजीजों, मैं चाहूंगा आप इस बात की गंभीरता को समझना। बाइबल में पैर छूना नहीं लिखा है, प्रभु यीशु ने पैर धोकर सिखाया। अब आप बोलिए, पैर छूना गंभीर है या पैर धोना उससे ज्यादा गंभीर है? हमने पैर धोना है, छूना नहीं है। सो मेरे मां बाप को, आपके मां बाप को हम कितना आदर देते हैं। जो लकीर उन्होंने खींची, अगर उन्होंने बोला फोन ज्यादा इस्तेमाल ना करना तो मत करिए, आपके भलाई के लिए है। दुनिया के दोस्त आकर बहुत सलाह देंगे, बाद में आपको ही रोना होगा। सो इधर हम अभी प्रार्थना करने जा रहे हैं। दाऊद के जीवन में वो जो वेदना, हम अपने आप को इस अध्ययन में कहां पर पाते हैं? परमेश्वर मेरे से कैसे बात कर रहा है? आगे भी वो विषय खत्म नहीं हुआ, हम आगे हम देखेंगे कैसे अबसलोम अम्नोन का बदला ले रहा है। लेकिन इधर हमने तामार को देखा। आपको परमेश्वर ने खूबसूरती दी होगी, शायद आपको लगता होगा आप खूबसूरत नहीं हैं। आप किसको देखकर खूबसूरती नाप रहे हैं? मैं अगर परमेश्वर के भय में ना बढ़ूं, मेरा जीवन कल कितना बर्बाद हो सकता है। आइए हम अपने सिरों को झुकाएं, प्रार्थना करें। हालेलुया, हालेलुया। आज का विषय इतना विशाल है, इसमें कितनी बात अलग-अलग व्यक्तियों को समझने के लिए है। मेरा विश्वास है परमेश्वर आप एक-एक से बात कर रहा है। माँ बाप की जिम्मेवारी, नौजवान की जिम्मेवारी, विश्वासी का कर्तव्य, व्यवस्था को तुच्छ समझता है तो परमेश्वर कैसे कार्य करता है। हालेलुया। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं इस समय के लिए। प्रभु, इन वचनों के द्वारा आप हम एक एक से स्पष्ट रूप से बात कर रहे हैं, इसलिए धन्यवाद देते हैं। प्रभु, आप अनुग्रहकारी हैं, आप दयालु हैं, आप हमें प्रेम करते हैं। प्रभु, आज के इस अध्ययन में माँ बाप हैं, नौजवान हैं। प्रभु, एक एक से आप बात कर रहे हैं, इसलिए धन्यवाद देते हैं। सब महिमा आप ही को देते हैं। आज का वचन हम एक एक के लिए आशीष का कारण यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। प्रभु यीशु का अनुग्रह, पिता का प्रेम, पवित्र आत्मा की सहभागिता हम सबके साथ अब से लेकर प्रभु यीशु के आगमन तक होती रहे, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत आयत में आशीष दे। हमारे लिए भी प्रार्थना करें। प्रभु की मर्जी है, प्रभु के आमद में देरी है तो कल सुबह आराधना में फिर दोबारा मिलेंगे। प्रभु आप सबको आशीष दे। मारानाथा।